हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप किस तरह से अपने instagram अकाउंट की profile pic को बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव बना सकते हो। यानी कि आप अपने profile pic पर border यानी कि कलर वाली border को add कर सकते हो, साथ में अपने profile pic पर एक blue tick भी लगा सकते हो, जिससे आपकी profile pic बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखेगी, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी। आप इस प्रकार से अपनी profile pic को क्रिएट कर सकते हो। प्लीज़ वीडियो को कंप्लीट वॉच करें और यदि आपने अभी तक मेरे YouTube channel Techno Trends को Subscribe नहीं किया तो सबसे पहले मेरे YouTube channel Techno Trends को Subscribe कर ले और ऐसे ही डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन भी प्रेस करें। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हम आ गए हैं मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पर। तो चलो अब हम अपनी profile pic को अट्रैक्टिव बनाते हैं। तो आपको सबसे पहले ब्राउज़र पर क्लिक करना होगा। मेरे पास यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र है, तो मैं यहाँ पर क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ, ठीक है। अब क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है इंस्टा रॉकेट। अब आपको यहाँ पर इंस्टा रॉकेट सर्च करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक साइट मिलेगी, जो यह फर्स्ट साइट है, आपको इस पर क्लिक करना है। वैसे मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहां से इसे डायरेक्टली से एक्सेस कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद आपको अपने profile pic पे जो भी सर्कल लगाना है या जो भी कलर का सर border लगाना है, आप उसे सिलेक्ट कर लीजिए। तो मुझे यहाँ पर सबसे अच्छा ये वाला लग रहा है, तो मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद मैं यहाँ पर नीचे आता हूँ, यहाँ पर लिखा है सिलेक्ट फाइल, तो मैं सिलेक्ट फाइल पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद मैं फाइल्स में चले जाता हूँ। अब मैं यहाँ से अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पे आ गया, मैंने अपनी फ़ोटो ली, डन। अब यहाँ पे फ़ोटो लोड हो रही है, यहाँ पे इसको कुछ समय लग सकता है, यानी कुछ सेकेंड लग सकते हैं। अब आपकी फ़ोटो पे वो border लग गई है, यानी कि आपकी सर्कल border आपकी फ़ोटो पे लग गई है। अब आपकी फ़ोटो पे blue tick लगाना है तो आपको ऊपर आना है थोड़ा सा। अब यहाँ पर लिखा है वेरीफाई बेज, इस पर क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा, जैसे कि आपकी profile pic पे अब blue tick भी आ गया है। तो ठीक है, हम इसे अब डाउनलोड कर लेते हैं। तो आपको यहाँ पर डाउनलोड बटन पर क्लिक करना होगा, ठीक है। मैं यहाँ पर डाउनलोड कर लेता हूँ इसको, तो मैं पहले कर देता हूँ बैक, यहाँ से अब मैं डाउनलोड कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर ये डाउनलोड हो गया, ठीक है। अब मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ। अब यहाँ से मैं अपने instagram को ओपन करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मेरी डायरेक्ट आईडी ओपन है। तो अब आपने अभी तक मेरे instagram रोहित एस बना को फॉलो नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से फॉलो कर ले। अब मैं यहाँ से आपको बताता हूँ, अभी मेरी profile pic सिंपल है। अब मैं एडिट प्रोफाइल पे जाता हूँ। अब मैं चेंज प्रोफाइल फ़ोटो पे जाता हूँ, न्यू प्रोफाइल फ़ोटो, गैलरी। अब यहाँ पर मैं जाता हूँ डाउनलोड में, ठीक है।
डाउनलोड में जाने के बाद यहाँ पर मेरी पहली फ़ोटो यही आ जाएगी। इसके बाद मैं नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको यदि फ़िल्टर चेंज करना है तो आप आसानी से यहाँ से फ़िल्टर चेंज कर सकते हैं और आपको यदि फ़िल्टर चेंज नहीं करना है तो आप नेक्स्ट बटन पर क्लिक करें। मैं नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर मैं blue tick पे क्लिक करता हूँ, यानी इसको ऑन कर देता हूँ, ठीक है। अब इसके बाद कुछ लोड हो रहा है। सॉरी गाइस, मेरे इसमें नेटवर्क कम है तो थोड़ा स्लो चल रहा है, ठीक है। अब आप इसको रिफ्रेश कर लीजिए एक बार। अब रिफ्रेश करने के बाद आपकी profile pic पर बॉर्डर भी आ गया है और आपकी profile pic पर blue tick भी आ गया। तो ठीक है, यदि यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। और यदि आपको कुछ भी प्रॉब्लम आई तो comment कीजिए। और आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल Techno Trends को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल Techno Trends को सब्सक्राइब कर लीजिए। जय हिंद।